हेलो फ्रेंड्स, आज हम करेंगे चैप्टर नंबर 11 जो कि है pricing and valuation of life insurance. अब इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे उन प्राइस और वैल्यूज की बातें जो कि लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी में की जाती हैं। ठीक है, सो सबसे पहले हम बात करेंगे प्रीमियम की। देखिए, जब भी हम किसी पॉलिसी की बात करते हैं तो बात आती है प्रीमियम। अब मेनली हमें ये पता होना चाहिए कि प्रीमियम का मतलब क्या होता है या फिर प्रीमियम का जो क्वेश्चन आपको एग्जाम में आएगा वो किस तरह से पूछा जाएगा। ठीक है, so first of all what is premium? So premium denotes price paid by insured for purchasing the policy. यानी कि जो इंश्योरेंस पॉलिसी है, क्योंकि ये एक प्रोडक्ट की कैटेगरी में आता है, तो लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी खरीदने के लिए जो इंश्योर्ड को प्राइस पे करना पड़ता है उसे कहते हैं प्रीमियम। ठीक है, अब ये प्राइस जो है हम मंथली भी पे कर सकते हैं, क्वार्टरली भी पे कर सकते हैं, हाफ ईयरली या फिर ईयरली मोड में भी हम इसे पे कर सकते हैं। ठीक है, वो इंश्योर्ड की अपनी चॉइस पर डिपेंड करता है। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपसे पूछा जा सकता है वो ये कि जब ये प्रीमियम डिसाइड किया जाता है या सेट किया जाता है तो कौन-कौन सी चीजें कंसीडर की जाती हैं, उसके बाद प्रीमियम की वैल्यू सेट की जाती है। ठीक है, तो आपको ये ध्यान रखना है कि प्रीमियम को सेट करते हुए कंसीडर किया जाता है mortality rate, then management expenses, then interest, then bonus loading etcetera. ये सभी चीजों को कंसीडर करके ही प्रीमियम की वैल्यू जो है उसे सेट किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट जो बात आपको ध्यान में रखनी है वो है लैप्स। आपने सुना होगा पॉलिसी लैप्स हो गई। अब आपको ये पता होना चाहिए कि लैप्स का मतलब क्या होता है या फिर इसका जो क्वेश्चन आपको एग्जाम में आएगा वो किस तरह से आएगा। तो देखिए, लैप्स का मतलब होता है कि अगर कोई पॉलिसी होल्डर अपने पॉलिसी का प्रीमियम भरना बंद कर दे तो उसकी पॉलिसी जो है वो रुक जाती है, बंद हो जाती है, उसे कहा जाता है पॉलिसी लैप्स हो जाना। और आपको इसको क्वेश्चन भी इसी तरह से पूछा जाएगा, तो आपको ये ध्यान रखना है कि lapse means the policy holder discontinues the payment of the premium. ठीक है, नेक्स्ट आपने जो बात याद रखनी है वो है कि कुछ तीन साल अगर आपकी पॉलिसी चल, चली हो, यानी कि आपने तीन साल रेगुलर प्रीमियम भरा हुआ हो और उसके बाद अगर आपको जरूरत पड़े तो आप अपनी पॉलिसी को विड्रॉ भी करवा सकते हैं। ठीक है, और जब आप पॉलिसी विड्रॉ करवाते हैं तो आपको उसकी एक सरेंडर वैल्यू जो है उसके बराबर अमाउंट इंश्योरेंस कंपनी दे देती है। ठीक है, तो यानी कि आपके पास ये फैसिलिटी है कि आप अपनी पॉलिसी को विड्रॉ करवा सकते हो और उसके बदले में आपको जो है सरेंडर वैल्यू मिल जाएगी। ठीक है, अच्छा एक और बात आपको ध्यान रखनी है, वो ये है कि जो इंश्योरेंस कंपनीज हैं उनके भी अपने असेट्स रहते हैं। अब वो जो असेट्स हैं उनकी वैल्यूएशन और प्राइसिंग जो है वो इंश्योरेंस कंपनीज जो है वो करती हैं। अब वो तीन वेज में अपनी, अ, असेट्स की जो है वैल्यूएशन करती हैं और वो जो तीन वेज हैं उनमें सबसे पहली है बुक वैल्यू। अब बुक वैल्यू वो वैल्यू होती है जिस प्राइस पे जो असेट्स हैं वो खरीदे गए हैं। ठीक है, यानी कि the book value is the value at which insurer purchases the assets. दूसरी जो, अ, वे है वो है मार्केट वैल्यू। अब मार्केट वैल्यू क्या होती है? ये होती है worth of the insurers assets in the market place, यानी कि जो इंश्योरेंस के असेट्स की वैल्यू है मार्केट में उस टाइम पे उसे मार्केट वैल्यू कहा जाता है। और जो इसका तीसरा वे है उसे कहा जाता है डिस्काउंटेड प्रेजेंट वैल्यू, यानी कि फ्यूचर के हिसाब से, फ्यूचर इनकम के हिसाब से एक वैल्यू कैलकुलेट की जाती है और फिर उसके एक एस्टीमेट प्रेजेंट के हिसाब में लगा दिया जाता है। ठीक है, तो उसे कहा जाता है discounted present value.
Let's start with the self examination questions. Question number 1, what does a policy lapse means? एक पॉलिसी के लैप्स हो जाने से आप क्या समझते हैं? या आप कह सकते हैं कि एक पॉलिसी का बंद हो जाना, इससे आप क्या समझते हैं? ऑप्शंस, पहली ऑप्शन है policy holder completes premium payment for the policy, यानी कि जो पॉलिसी होल्डर है उसने पॉलिसी का प्रीमियम पूरे रूप से भर दिया है। Second option, policy holder discontinues premium payment for the policy, policy holder ने प्रीमियम भरना बंद कर दिया है। ऑप्शन थर्ड है policy attains maturity, policy mature हो गई है। और फोर्थ ऑप्शन है policy is withdrawn from the market, कि पॉलिसी को विड्रॉ करवा लिया गया है। अब देखिए लैप्स होने का मतलब है पॉलिसी का बंद हो जाना, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सेकंड, यानी कि पॉलिसी होल्डर ने पॉलिसी का जो प्रीमियम है उसे भरना बंद कर दिया है। Now next question, what does term premium denote in relation to insurance policy, यानी कि अगर हम इंश्योरेंस पॉलिसी में प्रीमियम की बात करते हैं तो उससे आप क्या समझते हैं? देखिए हमने पढ़ा है कि प्रीमियम क्या होता है, क्योंकि जो लाइफ इंश्योरेंस है वो एक प्रोडक्ट है और जब हम कोई प्रोडक्ट खरीदते हैं तो हमें उसे उसका प्राइस पे करना पड़ता है, तो प्रीमियम जो है वो लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी का प्राइस होता है। ढूंढिए जल्दी से कहाँ है इसकी सही ऑप्शन। बिल्कुल सही, ये है option B, price paid by an insured for purchasing the policy. Now next question, Which element of a valid contract deals with the premium? यानी कि जब हम प्रीमियम कैलकुलेट करते हैं तो किस चीज़ को कंसीडर किया जाता है? ऑप्शंस हैं offer and acceptance, then consideration, free consent and the capacity. देखिए जो प्रीमियम है इसे कैलकुलेट किया जाता है कंसीडरेशन में, क्योंकि प्रीमियम कैलकुलेट करने के लिए बहुत सारे फैक्टर्स को कंसीडर किया जाता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option B. Now move to the next question. Which of the below is not a factor in determining the life insurance premium? ये क्वेश्चन कह रहा है कि जब हम लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम कैलकुलेट करते हैं तो किस फैक्टर को कंसीडर नहीं किया जाता। सबसे पहले है मॉर्टेलिटी यानी कि डेथ रेट, फिर है रिबेट यानी कि छूट, फिर है रिजर्व्स और फिर है मैनेजमेंट के एक्सपेंसेस। देखिए मॉर्टेलिटी, रिजर्व्स और मैनेजमेंट एक्सपेंसेस इन सभी को इंश्योरेंस प्रीमियम में कंसीडर किया जाता है, कैलकुलेशन में यूज किया जाता है। पर रिबेट यानी कि छूट जैसी चीज़ का इंश्योरेंस के प्रीमियम में कोई भी कनेक्शन नहीं है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option B. Now next question, what is a policy withdrawal? Policy withdrawal से आप क्या समझते हैं? देखिए पॉलिसी विड्रॉल का मतलब होता है कि पॉलिसी को बंद करवा देना, और जब हम पॉलिसी को बंद करवा देते हैं तो हमें जीएसवी के अंडर अपनी पॉलिसी की एक सरेंडर वैल्यू मिल जाती है। तो चेक कीजिए सरेंडर वैल्यू कौन सी ऑप्शन में मिल रही है। बिल्कुल सही ये है ऑप्शन बी, यानी कि surrender of the policy in return for acquired surrender value. Now next question, which of the below is one the one of the ways of defining the surplus? अब ये क्वेश्चन कह रहा है कि सरप्लस को आप कैसे बताएंगे। अब देखिए सरप्लस का मतलब होता है एक्स्ट्रा, ठीक है। तो सरप्लस यहाँ पर जो ऑप्शंस हैं उससे मैं आप इस, आपको इस क्वेश्चन को समझाती हूँ। पहली ऑप्शन है एक्सेसिव लायबिलिटीज, यानी कि अगर किसी की जिम्मेदारियां बहुत ज़्यादा हैं उसको हम एक्सेसिव लायबिलिटीज कहेंगे। सेकेंड ऑप्शन है एक्सेसिव टर्नओवर, यानी कि किसी की कमाई बहुत ज़्यादा है। थर्ड ऑप्शन है excess value of liabilities over assets, यानी कि जो जिम्मेदारियां हैं वो ज़्यादा हैं असेट्स के कंपैरेटिवली। और डी ऑप्शन है या फोर्थ ऑप्शन है excess value of assets over the liabilities, यानी कि उसके जो असेट्स हैं वो ज़्यादा हैं उसकी लायबिलिटीज़ के कंपैरेटिवली। तो देखिए सरप्लस यानी कि एक्स्ट्रा, तो आपका ऑप्शन डी बनेगा, यानी कि अगर किसी की जो असेट्स हैं या प्रॉपर्टी है या जो कमाई है वो उसकी जिम्मेदारियों से ज़्यादा है तब उसको आप सरप्लस की कैटेगरी में रखोगे। तो इसका जो सही आंसर है वो है option D.
Now next question, which of the below is not a component of ULIP premium. देखिए, हमने यूलिप पॉलिसी के बारे में पढ़ा था अपने चैप्टर 9 में, और इसमें इन्होंने कहा है कि अगर आप यूलिप का प्रीमियम कैलकुलेट करते हैं, यूलिप एक मार्केट बेस्ड प्लान है, यूनिट लिंक्ड इंश्योरेंस प्लान, तो उसमें आप कौन से कंपोनेंट को कंसीडर नहीं करोगे जो नीचे दिए गए हैं। देखिए, पॉलिसी एलोकेशन चार्ज तो प्रीमियम में आएगा, फिर इन्वेस्टमेंट रिस्क प्रीमियम भी आएगा, मोर्टेलिटी चार्ज भी आएगा, पर जो ऑप्शन डी है सोशल सिक्योरिटी चार्ज, इसका यूलिप के प्रीमियम या फिर किसी भी पॉलिसी के प्रीमियम से कोई कनेक्शन नहीं है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option D. Next question, life insurance companies may offer rebate to the buyer on the premium that is payable on the basis of dash. अब ये क्वेश्चन कह रहा है कि जो लाइफ इंश्योरेंस कंपनीज हैं वो बायर को प्रीमियम पे कुछ रिबेट ऑफर कर सकती हैं। अब आपको नीचे दी गई ऑप्शंस में से चुनना है कि कौन सी सही ऑप्शन होगी जिस पे कि कंपनीज बायर को प्रीमियम पे रिबेट ऑफर करती हैं। तो सबसे पहली ऑप्शन है option A, sum assured chosen by the buyer, यानी कि जो बीमा धन बायर ने चुना है उस पर। ऑप्शन बी है टाइप ऑफ पॉलिसी चूजन, यानी कि किस प्रकार की पॉलिसी चूज की गई है। ऑप्शन सी है term of the plan chosen by the buyer, यानी कि कितने टर्म का पॉलिसी को लिया गया है। और ऑप्शन डी है मोड ऑफ द पेमेंट, यानी कि कौन सा मोड ऑफ पेमेंट वो चूज कर रहा है, यानी कि कैश में पैसे दे रहा है या चेक के द्वारा दे रहा है या किसी और मेथड के द्वारा। तो देखिए, इसका जो सही आंसर है वो है A, sum assured chosen by the buyer. अगर सम अश्योर्ड है जो कि बायर ने पर्टिकुलर कोई चूज किया है, उसी पर लाइफ इंश्योरेंस कंपनीज बायर को रिबेट ऑफर कर सकती हैं प्रीमियम पर। तो इसका सही आंसर होगा option A. Now the next question, interest rates are one of the important components used while determining the premium. अब ये क्वेश्चन कह रहा है कि जब हम प्रीमियम की बात करते हैं तो इंटरेस्ट रेट को भी कंसीडर किया जाता है, ये तो एक मेन पॉइंट है। Which of the below statement is correct with regard to interest rate, और जो नीचे दी गई ऑप्शंस हैं उनमें से आपने चुनना है कि कौन सी स्टेटमेंट सही है अगर हम इंटरेस्ट रेट की बात करते हैं प्रीमियम के साथ।
तो देखिए, हर एक बायर, एज अ बायर, हर एक इंडिविजुअल और कस्टमर और अ बायर यही चाहेगा कि हमें प्रीमियम कम देना पड़े और इंटरेस्ट रेट हमें ज़्यादा मिले। तो इसका जो सही ऑप्शन है वो है ऑप्शन सी, यानी कि higher the interest rate assumed and lower the premium. So right answer is option C. अब आपके लिए लास्ट में है एक बोनस क्वेश्चन, जिसका कि आंसर आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। मैं आपको पहले क्वेश्चन समझा देती हूँ। With regard to valuation of assets by insurance companies, dash is the value at which the life insurer has purchased or acquired its assets. And the options are discounted future value, discounted present value, market value और बुक वैल्यू। तो इसका आंसर मुझे जल्दी से आप कमेंट करके बताएंगे। Best of luck.